तो ये है Fire Godzilla और ये है Ice Godzilla आज हम लोग देखने वाले हैं कि इन दोनों में से सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन है तो भाई यहां तुम लोग देख सकते हो कि Fire Godzilla जो है Los Santos में कितना तबाही मचा रहा है Fire Godzilla को तो सिर्फ एक ही बंदा रोग सकता है और वो है Ice Godzilla तो आज हम लोग जो है Ice Godzilla को उसके Snow City से ढूंडने वाले हैं क्योंकि Fire Godzilla पूरे Los Santos को तबाह करतेगा तो इसी काम के लिए मैंने जो ही इस प्लेन को मंगाया हुआ है जो कि हमें Snow City पहुचने में मदद करेगी भाई मुझे तो experience में नहीं है इसे चलाने का यार यह प्लेन तो काफी सही चली है और भाई भाई Fire Godzilla खोड़ा से बस रुक जा यार पूरे Los Santos को तबाह मत कर देना हम लोग जल्दी से चलते है Snow City और लाते हैं वहां से Ice Godzilla को ताकि Ice Godzilla Fire Godzilla से लड़ सके और हम लोग जो है इस लास सेंटास को बचा सकें तो भाई हम लोग जो है फाइनली स्नो सिटी आचुके और भाई साहब यार इधर के तरफ तो कितना बर्फ है यार पूरा ठंडा लग रहा है चलो त्यार इसको हम लोग जो है यहां फे लैंड करते हैं ओके बहुत से और हम लोग Ice Godzilla को ढूंदते वहां पे जो है Fire Godzilla ने पुरत तबाही मचा दिया है और Fire Godzilla से सिर्फ एक ही बंदा लड़ सकता है और वो है सबसे खूंखार Ice Godzilla मैं बताना तो नहीं चाहता पर मुझे यह बताते हुए दूख हो रहा है कि Ice Godzilla काफी साल पहले ही मर चुका है क्या आप कहे रहे हो कि Ice Godzilla मर चुका है पर मैंने तो सुनाए कि Ice Godzilla अभी भी जीवी ते और वो जाए यहीं कहीं स्नो सीटी में कहीं इधर आसपास ही है अरे नहीं नहीं मैं सच कह रहा हूँ Ice Godzilla मर चुका है अच्छा ठीक है आप जैसा को अब आप कह रहे हो कि आइस गोडजिला मर चुका है तो वो मरी चुका होगा तो ठीक है सर थैंक यू आपके मदद के लिए ठीक है ठीक है जाओ तुम तब भाई यार उसका जो मतलब मुझे हरकत लगना था ना यार मुझे वो पता नहीं क्यों लग रहा है कि वो बंदा जूट बोल रहा है तो मैं क्या कर रहा हूं कि यहां पे हम लोग कहीं आसपास छुप जाते हैं और भाई यार नजर रखने के लिए यार मेरे ख्यास से यह लोकेशन बहुत सही रहेगी तो उसकी हमें सारी हरकतों का पता चलेगा तो हम लोग थोड़ी देर तक वेट करते हैं और भाई यार ये बंदा तो जाए कार से कहीं भाग रहा है यार हमें जो इसका पीछा करना होगा जल्दी से चलो यार तो जल्दी से हम लोग जो उस बंदे का पीछा करते हैं और ये गारी पता नहीं कैसी है हम लोग इसी को ले लेते हैं मेरे कहाल से स्नो पे ये मस्ट चलेगी तो वो बंदा जो है इधर ही कहीं गया था मेरे कहाल से लेफ्ट गूमा होगा और भाई यार मौसम बहुत खराब हो रहा है यार मुझे अच्छे से कुछ दिख भी नहीं रहा है भाई इधर के तरफ कैसा ग्रेव याल्ड है तो हम लोग एक बार इधर देख लेते हैं यार माफ करना मैं इधर जाए पुरा डिश्टरब करना हूं सबको अरे सॉरी सॉरी यार ग्रेव के हमें नहीं चड़ाना है भाई उस बंदे की जो गाड़ी थी वो जो लाल रंगी थी ती अर भाई इधर ही क कर देंगे तभी वो जाए हमें सच बताएगा लेकिन सबसे पहले भाई मैं इधर के दरफ छुप जाओ चुप जाओ चलो तो तू अपना मूझ खोल और पता की किदा रहा कॉट चिला तूने जूट कहा था नहीं अरे अरे साहब माफ कर दो मुझे मैंने तो इस लिए जू और भाई यार यार चानक से आवाज कैसा है यार भाई सब यार कुछ तो है यार आसपास मेरी क्या से ये गौट जिला तो नहीं भाई किदर से आवाज आ रहा है यार ओ तेडी भाई साहब ये कैसा अचानक से मेरे पीछे जाए आइस गौट जिला आ चुका है और भाई य यार हम लोग खुदी पूछ लेते हैं ये सभी मॉन्स्टर्स के बाप आइस गॉडजिला हमारे जो सहर लॉस एंटॉस हैं उसमें जो या फायर गॉडजिला ने हमला कर दिया है और उससे तकेवल आपके जैसा महा सकती साली ही लड़ सकता है तो क्या आप मेरी मदद करेंगे मेरे पूरे सहर को बचाने के लिए अच्छा ठीक है चलो भाई यार फाइनली मुझे इतनी खुसी हो रही है मैं क्या बताओं यार आइस गॉडजिला ने हमारी बात मान लिये और अफसायत से जो हमारा सहर है वो जो है फायर गॉडजिला से बच जाएगा तो चलो अब हम अब तो जो है फायर गॉडजिला को मारने जा रहे थे पर यार अचानक से हमारी पीछे पुलिस कैसा लग गई है हमें अपनी सुरक्षा के लिए जल्दी से इन सब को मारना होगा भाई साब यार काफी जादा बंदे आ चुके है और भाई आइस गॉडजिला हमारी बागना होगा और भाई पता नहीं यार आइस गॉडजिला जाए यहां पर कैसे इस गाड़ी में बैठ गया यार यह पता नहीं क्या हरकत कर रहा है तो चलो यार हम लोग जल्दी से हम लोग चलते हैं क्योंगी यार एक तो यह सब जय करक्टर पुलिसमेंज हमें परसान कर रहे हैं उपर से जो फायर गॉडजिला है वो अलग लोसेंटास को तबाह कर गया है और भाई फिर से यार फायर गॉडजिला चिलाया तो यार हमें जल्दी से जो जाना होगा और भाई यार मेरे सूत्रों के मुताबिक जो फायर गॉडजिला है वो जो इधर के तरफ कही ह जल्दी से उधर चलते हैं भाई ये क्या था है ओ भाई साभ यार मेरे ख्याल से ये जो हैं मीटियॉर सावर हो रहा है और उट तेरी भाई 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 बच गाई यार हमनों हमें जो है सायब से फाइर गॉडजिला रोक रहा हैं कि हम लोग उसके पास तक नहीं पहुंच पाएं और भाई यार बहुत खतरनाक मीटिय और सावर हो रहा हम लोग जाए इन सावर से बचते हुए चलना होगा ओके ओके आराम से भाई फायर गौट जिला चाहें कितनी भी कोसिस कर ले पर वो हमें इस लोसेंटास को बचाने से नहीं रोक सकता भाई हम लोग अभी मर नहीं सकते हैं क्योंकि हमें इस लोसेंटास को बचाना होगा फ्रेंकलिंगर अगर हम लोग मरेंगे तो फायर गौट जिला को मारने के बाद ही मरेंगे तो चलो हम लोग जल्दी से जो फायर गॉर्ट जिला को रोकने के लिए चलते हैं क्योंकि यार भाई वो सहर में काफी ज़्यादा तूफानी कर रहा है यार भाई अगर ऐसा चलता रहा तो पूरा लास सेंट आस कुछी घंटों में तबाव हो जाएगा और भाई हम लोग जो है फायर गॉर्ट जिला के काफी पास आ चुके हैं मैं बस यहां तक जाना है तो यार चलो चलते हैं और भाई है मेरे खाल से फायर गॉर्ट जिला यहीं कहीं आस-पास होना चाहिए क्योंकि मैं जैसे ही इस लोकेशन के पास बढ़ते जा रहा हूं वैसे ही मीटियोर सावर बढ़ते जा रहा है तो यार गॉर्ट जिला तुम चाहे कितनी भी कोसस कर लो पर ये फ्रैंकलिन ब बहुत जोल से आरी है तो हम लोग ज़ए एकम चौक अन्हे रहते हैं मैं लोग आगे के तरफ शलते हैंजरी मेरे कils दो दिनींग कर दो आजपकरFय और वार ऐ सब यह यह और फायर गौडजिला ओ भाई साब यार ये लग रहा है अभी तक हमें देखाने पर यार ये कितना जाता खतरनाक लग रहा है भाई देखने में तो हम लोग जो है अराम से इधर के तरफ अपनी गाड़ी पार करते हैं और भाई ये तो हमारी उपर फाइरिंग करने लगा भ भाई फाइनली जो है आइस गौडजिला आ चुका है हमारी मदद करने और भाई अब तो यार फायर गौडजिला गया तर अब बारी है सबसे भायानक युद्ध की जो की होने वाला है फायर गौडजिला और आइस गौडजिला के बीच और भाई फायर गौडजिला तो आ वाला एकदम पूरा मौसम पढ़ा है और इधर कउन है और एधर कौन है यहां से तुछ यहां पहुद देख सकते हैं जब यहिसे दोनों का सरकशे लगभ बराबर हैं जा एक रहन मेंगका वोग जम्सटाने चाहँ पूरा मौसम complete पारे जा चुक हैं और भाई यार आइस गोडजिला ने जो है इस लॉस एंटास को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे दी हमें इस रद्धानजली के लिए एक लाइक इस प्रेकी रीती को अपनाना होगा तो यार रेश्ट इन पीस आइस गोडजिला और भाई लोग या तो चलो भाई यह तुम्हें आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना और इस वीडियो पे एम करते हैं पूरे के पूरे 15,000 लाइक के लिए जैसे ही इस वीडियो पे 15,000 लाइक हो जाएंगे मैं जो है गोडजिला का सेकंड पार्ट भी बना दूंगा तो चलो भाई आज बूरे के लिए तना इथा मेडियो लिन दे नेक्स वां ते दन बायान जाहिंद